Hello everybody, hello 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 hello.
ठीक है, सो बेसिकली आज हम लोग जो करने वाले हैं, मैं एक पॉडकास्ट करने वाला हूँ अपने स्टूडेंट के साथ में जिन्होंने हाल ही में पाँच हज़ार डॉलर से ज़्यादा का एफिलिएट कमीशन जनरेट किया है। तो आप लोगों को उनसे रूबरू कराऊंगा और बहुत सारे हम लोग क्वेश्चंस भी पूछेंगे कि किस तरह के प्लेटफॉर्म पर वो काम कर रहे हैं, उनके लाइव रिजल्ट्स भी देखेंगे डेफिनेटली, और किस तरह के निश पे काम करते हैं, क्या चीज़ें उनको हेल्प किस मतलब क्या चीज़ें उन्होंने ऐसी इंप्लीमेंट करी है जिसके बाद में उनको इस तरह के रिजल्ट मिलने स्टार्ट हुए हैं, राइट। क्योंकि एक पर्सन जो कि बिल्कुल फ्रेश है, जिसने अभी कुछ नहीं किया affiliate marketing के अंदर, आ, मतलब जिसने पहले इसको सक्सेस नहीं मिली थी, then उसके बाद में ऐसा क्या हुआ मेंटरशिप के बाद में कि उनके रिजल्ट आने स्टार्ट हो गए। ठीक है, आप लोगों को, बहुत लोगों को लगता है कि ऑर्गेनिक मार्केटिंग से रिजल्ट नहीं आते हैं, बहुत लोगों को लगता है तो ऑर्गेनिक मार्केटिंग सक्सेसफुल नहीं है affiliate marketing के अंदर, बट अल्टीमेटली जो भी टेक्निक्स, जो भी चीजें, जो भी स्ट्रेटेजी हम लोग शेयर करते हैं, जो हम लोग एक्चुअल में आपको सिखाते हैं मेंटरशिप प्रोग्राम में, ठीक है, उसके लाइव रिजल्ट्स कैसे रहते हैं आज आपको उस चीज का पता चलेगा। आपने कई सारे पॉडकास्ट देखे होंगे मेरे यूट्यूब चैनल पर भी, बट मैंने सोचा कि मैं लाइव करूं ये सारी चीजें ताकि आप लोगों को भी पता चले कि कितनी ज्यादा ट्रांसपेरेंसी के साथ में चीजें होती हैं। हालांकि ये फर्स्ट टाइम नहीं है जो मैं लाइव कर रहा हूँ कोई पॉडकास्ट, मैंने पहले भी जितने पॉडकास्ट किए हैं वो सबके सब मैंने लाइव किए हैं अपने स्टूडेंट के सामने, और ये पर्टिकुलर पॉडकास्ट भी मैं लाइव कर रहा हूँ अपने आप लोगों के साथ में, ताकि आप लोग सारी चीजें, जो भी चीजें हम लोग यहाँ पे बताएंगे, जो भी चीजें हम लोग यहाँ पे शेयर करने वाले हैं, तो I just say one thing कि सारी चीजों को आप लोग समझना और उसको एग्जीक्यूट करना, क्योंकि नॉलेज अगर हंड्रेड परसेंट है ना और आपके दिमाग में रखी हुई है तो उस नॉलेज का कोई फायदा नहीं है। लेकिन अगर आपके पास में पचास परसेंट नॉलेज भी है और उस आप पचास परसेंट को यूज कर रहे हो, एग्जीक्यूट कर रहे हो, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो मेक श्योर आप, डजेंट मैटर कि आप मेंटरशिप प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हो नहीं कर रहे हो, बट मेक श्योर जो भी चीजें आप यहाँ से सीखो उसको एग्जीक्यूट करो, एग्जीक्यूट करने की कोशिश करो, क्योंकि आपको आज बिल्कुल रो पॉडकास्ट मिलने वाला है। रो पॉडकास्ट का मतलब ये है कि जो भी चीजें मैं आपको यहाँ पे आज बताने वाला हूँ, जो भी चीजें मैं आपको यहाँ पे आज आपको सीखने को मिलेगा, वो सारी चीजें जो एक्चुअल में वर्क करती है affiliate marketing के अंदर। मतलब ऐसी कोई भी चीज आपको नहीं सुनने वाली है जो कि आप यूट्यूब पर देखने वाले हो, जो कि आप यूट्यूब पर देखते हो, मतलब Clickbank पर अकाउंट बनाओ, अकाउंट बनाने के बाद में हेल्थ के प्रोडक्ट को चूज करो एंड then उसके बाद में गूगल एड लगाओ। सिर्फ यही तरीका नहीं होता है प्रमोट करने का, और वो भी आपको सही से गाइड नहीं किया जाता है यूट्यूब के ऊपर। ठीक है, और भी काफी तरीके होते हैं जहां से आप एक एक्चुअल में कंसिस्टेंट वे में एफिलिएट कमीशन जनरेट करते हो। उसके लिए आपको बहुत सारी स्किल सीखनी पड़ती है। ठीक है, affiliate marketing is not about कि आपको वन नाइट में पैसा आना स्टार्ट हो जाएगा और आप घर पे बैठे बैठे बहुत अच्छा पैसा बना लोगे एक रात के अंदर अंदर, ऐसा कुछ भी नहीं है। कोई पर्सन अगर आपको ये सारी चीजें बता रहा है तो वो गलत कर रहा है आपके साथ में, इस चीज को आप समझ जाना। ठीक है, affiliate marketing ये है कि आप एक एक्चुअल प्रोडक्ट को सेलेक्ट करो, और उस एक्चुअल प्रोडक्ट को एक्चुअल कस्टमर्स के पास में जाकर बेचो। मतलब जो एक्चुअल आपका टारगेट कस्टमर है उस प्रोडक्ट के लिए, then उसको रेफरेंस देकर एंड then उसके बीच में आप एफिलिएट कमीशन अपना जनरेट करो। मतलब आपको एक कमीशन मिल जाएगा बीच में, डिपेंड ऑन the percentage जो भी आपने एफिलिएट प्रोडक्ट को चूज किया हुआ है। और यही चीज इतने ज्यादा मतलब इंडिया के अंदर स्पेशली इतनी नेगेटिविटी के साथ में लोग काम कर रहे हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता हूँ। मतलब affiliate marketing को अब ये इंडस्ट्री इतनी तेजी से आगे बढ़ रही है, इसका फायदा उठा रहे हैं कुछ लोग इंडिया में। मतलब जैसे कुछ कंपनीज के मैं नाम ले नहीं सकता हूँ जो अपने ही कोर्सेज को मतलब एज ए affiliate marketing का नाम देकर उनको उसको ही रीसेल करा रहे हैं, जबकि कोई एक्चुअल प्रोडक्ट नहीं है उनका, ठीक है। लेकिन अगर आप एक्चुअल में affiliate marketing करते हो तो आपको एक एक्चुअल प्रोडक्ट को सेल करना पड़ेगा। वो सॉफ्टवेयर हो सकते हैं, ठीक है, वो कोई हेल्थ की निश के प्रोडक्ट हो सकते हैं, कोई फिजिकल प्रोडक्ट हो सकता है, कोई डिजिटल प्रोडक्ट हो सकता है, आ, मतलब it can be anything, मतलब जो कि एक एक्चुअल प्रोडक्ट है जो कि एक्चुअल प्रॉब्लम को सॉल्व करता हो। मतलब ऐसे नहीं कि आपने कोई कोर्स परचेज किया है ना उसी कोर्स को आपको मार्केट में बेचना है, वो सही नहीं है, वो एक्चुअल affiliate marketing नहीं होती है, ठीक है। तो उस चक्कर में मत पड़ना। अगर affiliate marketing करनी है तो यू एस के अंदर affiliate marketing करो जो कि एक्चुअल affiliate marketing है, जस्ट लाइक Clickbank के ऊपर, वॉरियर प्लस के ऊपर, अपना जेवीजू के ऊपर, डिजिस्टोर ट्वेंटी फोर के ऊपर, कुछ इस तरह के प्लेटफॉर्म है जो कि आपको affiliate marketing के प्रोडक्ट्स जो कि यू एस में अच्छे से चलते हैं वो आपको प्रोवाइड कराते हैं, राइट। तो just give me some time, just give me two minutes, मैं ऐड कराता हूँ एंड then उसके बाद में आपको then हम लोग रूबरू करते हैं एंड then उसके बाद में बात करते हैं कि किस तरह से एफिलिएट कमीशन जनरेट होता है एक्चुअल affiliate marketing के अंदर, ठीक है। Okay, just give me a second, अभी ज्वाइन कर रहे हैं Harsh, then join करने के बाद में हम लोग पॉडकास्ट स्टार्ट करते हैं अपना। या सो हाय Harsh, आवाज़ आ रही है आपको मेरी? प्लीज़ एक बार अपना माइक अनम्यूट कर लीजिए एंड then video on कर लो एक बार आप अपना। या हाय Harsh, कैसे हो?
बढ़िया बढ़िया, आप बताओ कैसे हो।
बस बढ़िया, first class. Okay, so we have Harsh here. Harsh basically हमारे मेंटरशिप प्रोग्राम का स्टूडेंट है जिन्होंने हाल ही में uh, जैसे मैंने आप लोगों को बताया था फाइव थाउजेंड करोड़ से ज़्यादा का एफिलिएट कमीशन जनरेट किया हुआ है after mentorship, right. So Harsh, सबसे पहले कुछ अपने बारे में बताओ जितनी भी ऑडियंस है यहाँ पे, कि बेसिकली आपका पूरा नाम क्या है, कहाँ से बिलोंग करते हो, एज क्या है आपकी।
फर्स्ट ऑफ ऑल तो मेरी एज बाईस साल की है। मेरा नाम Harsh बर्नवाल है और मैं वेस्ट बंगाल से बिलोंग करता हूँ, कोलकाता वेस्ट बंगाल।
Okay
तो या एंड मैं
okay, so basically Kolkata, Kolkata से ही हैं आप एग्जैक्टली, या फिर uh, आप मतलब कहीं और से बिलोंग करते हैं, या फिर uh, या फिर मेन कोलकाता से ही हैं?
नहीं नहीं, मैं मेन कोलकाता से नहीं हूँ, मैं हुगली डिस्ट्रिक्ट से हूँ, बट मैं कोलकाता में बिलोंग करता हूँ, मतलब कोलकाता बता, बोल रहा हूँ। तो
Okay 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 okay, great great great. So Harsh, सबसे पहले कॉन्ग्रेचुलेशंस, जो भी आपकी सक्सेस स्टोरी अभी करंट में मुझे पता चली थी, मेरी टीम ने मुझे बताया था कि इस इस तरह से आपके रिजल्ट जनरेट हुए हैं। सो we thought कि क्यों ना एक पॉडकास्ट किया जाए तो बाकी लोगों भी, जितने भी लोग हैं जो affiliate marketing के अंदर स्ट्रगल कर रहे हैं वो लोग भी इंस्पायर होंगे। तो एक बाईस साल का लड़का जो affiliate marketing कर रहा है अभी, आ, किस तरह से स्टार्ट किया, क्या जर्नी रही है, हम लोग सारी चीजें जानेंगे Harsh से। और सबसे पहले Harsh, आपकी affiliate marketing जर्नी कैसे स्टार्ट हुई है, आप मुझे बताइए।
भाई पहले तो बात तो मतलब मुझे अर्निंग करनी थी क्योंकि फैमिली इश्यूज थे थोड़े, मतलब लोन वगैरह थे पापा के नाम पे, तो उन सबको खत्म करने के लिए और फैमिली को सपोर्ट करने के लिए स्टार्ट करना था। तो जब वहां से स्टार्ट किया तो बहुत सारे मैंने कोर्सेज परचेस किए, कोर्सेज में पैसे भी गए। अ, वहाँ पे अ, मैंने मेंटरशिप परचेस किया था, लाइक जय राजपूत का मैंने नब्बे हजार का मेंटरशिप पर अ, मैं वहाँ पे लगा। फिर उसके बाद मैंने वहां से फिर मुझे धीरे धीरे पता चला कि ऐसा नहीं होता है।
कोई दिक्कत नहीं।
एंड क्योंकि वहां से करने के बाद मुझे और क्लियरिटी आई कि भाई मेंटरशिप से उतना, मेंटरशिप तो सही है पर सही इंसान से भी लेना पड़ता है। वहां पे पचास हजार रुपए का मैंने एड्स भी चलाया था जिसका कोई रिजल्ट नहीं आया। यूट्यूब से भी मैंने सीखने का कोशिश किया, बहुत सारे और भी कोर्सेज मैंने लिए।
अच्छा, तो ये पैसे जो आपने इन्वेस्ट किए थे ये लोन से लेके किए थे या फिर मतलब आपके पास में उस टाइम पे ये आ, मतलब उतना पैसा था?
पर नहीं नहीं, मैंने आ, पैसे कुछ उधार भी लिए थे और थोड़े बहुत थे, मतलब दस पंद्रह हजार के आसपास मेरे थे। बाकी मैंने पेरेंट्स से कुछ लिया, कुछ फ्रेंड्स से ले उधार लेकर भी मैंने किया था।
हम्म।
तो वो सारे ही मतलब आ, चले गए। मैंने वहां पे भी बहुत ज्यादा नुकसान किया। बाद में फिर धीरे धीरे मतलब कुछ टाइम के बाद मुझे आपके टीम के बारे में पता चला, आपके बारे में पता चला कि आप affiliate marketing करते हो एंड आप मेंटरशिप भी देते हो।
Definitely come on this point. सबसे पहले मैं जानना चाह रहा हूँ कि एक्चुअली में affiliate marketing के बारे में uh, जितना मुझे पता है, जितना अभी तक मैंने बाकी स्टूडेंट्स को देखा है, राइट, जितने सब लोग यहाँ पर हैं जो पार्टिसिपेंट्स हैं, जितने लोग यहाँ पर हमें देख रहे हैं अभी, uh, कहीं ना कहीं वो लोग भी रिलेट कर पाएंगे कि सबकी जर्नी स्टार्ट होती है यूट्यूब के थ्रू, ठीक है, मैक्सिमम लोगों की एफिलिएट, क्योंकि हम लोग make money online से रिलेटेड कुछ चीजें देख रहे होते हैं यूट्यूब पे, then पता चलता है कि affiliate marketing कुछ होती है, क्योंकि मेरी भी जर्नी कहीं ना कहीं ऐसे ही स्टार्ट हुई थी।
बिल्कुल बिल्कुल।
So I just want to know कि यूट्यूब पे जब आपने स्टार्ट किया था, यूट्यूब पे जब आपको पता चला था affiliate marketing के बारे में, then आपने चीजें एग्जीक्यूट करनी स्टार्ट कर दी थी, वो जस्ट स्क्रॉलिंग के मतलब अ, देख रहे थे, बस खाली नॉलेज ले रहे थे, या फिर वहां पे एग्जीक्यूशन भी आपने एग्जीक्यूशन भी स्टार्ट कर दी थी, एग्जीक्यूट करना भी स्टार्ट कर दिया था चीजों को?
नहीं नहीं, मैं उस समय वीडियोस देखता था। मैंने उस समय थोड़े बहुत एग्जीक्यूट करने का ट्राई किया था, ऑर्गेनिक करने का किया था, क्योंकि उस समय स्टार्टिंग में मेरे पास पैसे नहीं थे। तो मुझे एड्स के बारे में पता था, पर एड्स में पता था कि बहुत ज्यादा पैसे लगते हैं और एड्स चलाना भी नहीं, चलाऊंगा नहीं ठीक से तो वो पैसे भी चले जाएंगे।
ओके,
और उतने प्लेटफॉर्म्स के बारे में भी उस समय आइडियाज नहीं थे कि और प्लेटफॉर्म्स क्या होते हैं। मुझे उस समय जस्ट अमेज़न के बारे में पता था, Clickbank वगैरह के बारे में पता था। तो उतना ज्यादा डिटेल में तो आइडियाज था नहीं। तो मैं यूट्यूब से ही ज्यादा स्क्रॉल करके उनके वीडियोस देखा करता था। तो जब वहां पे मैंने आ, आगे जब मैं बढ़ा, यूट्यूब पे बहुत ज्यादा वीडियोस देखे, तो उसके बाद कुछ आ, मतलब टीचर्स मिले, कुछ गुरुज मिले जो कि बता रहे थे affiliate marketing कैसे करना है वगैरह वगैरह। तो उसके बाद जब फिर धीरे धीरे मैंने उसके बाद एग्जीक्यूट करना स्टार्ट किया, जब मैंने फर्स्ट मेंटरशिप लिया था तो वहां पर फिर
ये किस टाइम की बात है, लगभग कुछ कितने टाइम पहले की बात है?
आ, फिर से बोलिएगा प्लीज।
एक कितने टाइम पहले की बात है लगभग जब आपने अ, किसी दूसरे पर्सन का मेंटरशिप लिया था, वहां पे पैसे दिए थे?
वन ईयर पहले।
अच्छा, एक साल पहले के लगभग, ओके ठीक है।
हाँ, एक साल पहले ये सारी चीजें हुई कि आ, मैंने उनका मेंटरशिप लिया, बहुत ज्यादा ट्राई किया था। Then वहां पे ऐसा आ, कोई रिजल्ट तो आया नहीं, पर आ, मैं मेरे पैसे चले गए बाय the way वहां पे।
हम्म
और जब वहां से आगे बढ़ते गए अ, और भी ज्यादा बोले कि यहाँ से तो रिजल्ट आ नहीं रहा। Then मैंने और भी ज्यादा सर्च करने का ट्राई किया चीजों को, और भी ज्यादा अ, जब डिग इन किया इसमें तो पता चला कि अ, बहुत सारी चीजें हैं जो सीखनी पड़ती हैं इसके साथ, affiliate marketing के साथ, लाइक सेलिंग स्किल्स हो गया, ह्यूमन साइकोलॉजी हो गया, अ, फिर कलर स्कीमा हो गया, बहुत सारी चीजें एड्स के लिए भी।
हम्म।
एड्स अगर चलाना है, ऑर्गेनिक मार्केटिंग अगर करनी है तो ऑर्गेनिक मार्केटिंग को करने के लिए आपको बहुत सारी चीजें अ, चाहिए होंगी कि आप एक कस्टमर को क्या चाहिए और आप किस तरीके का प्रोडक्ट को सेल करना चाहते हो। आपके पास वो एग्जैक्ट प्रोडक्ट है, आपके पास वो एग्जैक्ट कंज्यूमर है कि या फिर आपको वो फाइनल पर्सोना आपको पता हो, है कि नहीं है, वो सारी चीजें आपको पहले जाननी होती है।
एग्जैक्ट।
तो ये सारी चीजें तो आपके टीम के थ्रू मुझे अ, मतलब जब आपके कंटेंट्स को थोड़ा एक्सप्लोर किया तो आइडियाज लगने लगे थे। तो फिर जब मैंने उसके बाद आपको आपके जब मेंटरशिप में फिर मैंने ज्वाइन किया, then वहां से टीम ने हेल्प की, फिर आपके साथ मतलब वन टू वन सेशंस हुए थे तो उसमें बहुत सारी हेल्प हुई। और टीम ने जितना सपोर्ट किया है ना, मैं बोलूंगा कि मेरे बहुत मैंने सेवेंटी टू एट्टी परसेंट मेरे स्ट्रेटेजी को बिल्ड करने में एड्स के लिए, ऑर्गेनिक मार्केटिंग में स्पेशली आप ये टीम ने हेल्प की थी पूरे में जर्नी में।
राइट। सो अच्छा, एक चीज मैं यहाँ पे पूछना चाह रहा हूँ कि बेसिकली affiliate marketing की क्यों स्टार्ट करी आपने? मतलब ऐसा क्या रीजन था कि affiliate marketing की क्यों स्टार्ट करनी थी? कोई ऐसा ही स्पेसिफिक आपको कुछ मोटिवेशन मिली कहीं से, या फिर कहीं किस दूसरे पर्सन से इंस्पायर हुए थे? तो affiliate marketing में क्यों अ, मतलब एक तरह मैं बोलूंगा कि इतना इन्वेस्टमेंट क्यों किया affiliate marketing के अंदर ही, क्योंकि पहले भी आपने एक मेंटरशिप ली थी, एड्स में भी कुछ पैसे लगाए थे जहाँ पे आपको रिजल्ट नहीं मिले थे। अ, तो फिर किस तरह से मतलब affiliate marketing की क्यों स्टार्ट करी आपने बेसिकली?
Affiliate marketing इसका एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि जब मैंने affiliate marketing इसलिए स्टार्ट की थी ना कि फर्स्ट ऑफ ऑल कि मैं अपने फेस को लेकर ना बहुत ज्यादा कॉन्शियस था, ठीक है। तो मैं यूट्यूब तो नहीं कर सकता, मैं अ, मैं ये सोच रहा था कि मैं यूट्यूब नहीं कर सकता, मैं किसी सोशल मीडिया पे फेस दिखा के तो कोई कंटेंट नहीं बना रहा, क्योंकि अ, मुझसे नहीं बोला जाएगा, मुझसे बनाया नहीं जाएगा।
हम्म।
तो उस समय बिना कंटेंट दिखाया ऐसा क्या था, तो बहुत सारी चीजें पता चली, लाइक ब्लॉगिंग कर सकता हूँ, वो राइटिंग वगैरह। बट फिर पता चला मैं राइटिंग में उतना अच्छा नहीं हूँ कि उतने ब्लॉग्स मैं लिख नहीं सकता। तो उसके बाद फिर पता चला जब मैं धीरे धीरे इसके बारे में पता किए थे स्टार्टिंग में, तो उसमें पता चला कि एक affiliate marketing होता है जिसमें कुछ करना नहीं होता, तुम सिर्फ किसी को अपना प्रोडक्ट आगे बढ़ा दो, जिनको प्रोडक्ट चाहिए उनको प्रोडक्ट दे दो, जिनको बेचवाना है उनको बेचवा दो, then आपको उसका कुछ कमीशन मिल जाएगा। मैंने बोला कि ये तो सही है, ये तो मतलब सिंपल सा चीज है जो मतलब बचपन से हम लोग बचपन से करते आए कि एक दोस्त को कुछ चाहिए, दूसरे दोस्त से उठाया दे दिया। आ, यही चीज मैंने बोला कि ये तो बहुत इजी है, तो इस वजह से मैंने इस फील्ड में आया था मैं और इसको स्टार्ट किया था मैंने।
अच्छा, तो क्या लगता है कि affiliate marketing के अंदर जितने भी लोग फेल होते हैं तो उसका मेन रीजन क्या होता है, what do you think? क्योंकि आपने पहले भी वो जर्नी भी देखी है कि जब रिजल्ट नहीं आ रहे थे, पैसे भी वेस्ट हुए हैं, एड्स के ऊपर भी पैसे लगाए हैं वो भी वेस्ट हुए हैं। सो what do you think कि क्यों फेल होते हैं ज़्यादातर लोग affiliate marketing के अंदर, जो न्यूबीज होते हैं, जो एक आ, मतलब लेकर आते हैं कि मुझे आ, मतलब एक कंसिस्टेंट वे में एफिलिएट कमीशन जनरेट करना है एक्स वाई जेड प्लेटफॉर्म के ऊपर, स्पेशली Clickbank पर बहुत ज़्यादा वायरल है क्योंकि वो यूट्यूब पर, right? So what do you think क्यों फेल ज़्यादा है लोग, क्यों फेल हो जाते हैं affiliate marketing में, क्यों वो एक सस्टेनेबल तरीके से एफिलिएट कमीशन क्यों नहीं जनरेट कर पाते हैं?
आ, मैं देखिए, पहली बात तो affiliate marketing में लोगों के फेल होने का रीजन ये है कि सिंपल सा कि वो अ, कोई भी प्रोडक्ट उठा लेता है। सबसे पहले कि जो प्रोडक्ट सारे लोग प्रमोट कर रहे हैं वही प्रोडक्ट वो प्रमोट करते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल। सेकंड चीज है कि वो अ, लोगों को समझ नहीं पाते कि लोगों को चाहिए क्या। जैसे अभी के टाइम में वो बोल रहे हैं अ, कि लाइक उन्हें अभी फिटनेस फ्रिक्स बहुत ज्यादा आ गए हैं सोशल मीडिया पे, तो अभी के टाइम पे देखा जाएगा तो सब कोई फिटनेस के प्रोडक्ट्स ही सेल कर रहे होंगे, राइट।
हम्म
तो वो चीज मतलब एक अ, जो सब कोई कर रहा है, अगर फिर मैं भी वही कर रहा हूँ तो उसमें अंतर नहीं रहेगा ना। तो वो एक अ, जो म- हर सिस्टम में एक लूप होल होता है, हर न्यू ट्रेंड में एक लूप होल होता है, उस लूप होल पे अगर हम टारगेट कर रहे हैं तो अ, मेरा मानना है कि उस जगह से सेल आ सकता है। ठीक है, तो जैसे कि अभी के टाइम पे ना स्पिरिचुअलिटी को बहुत ज्यादा महत्व दिया जा रहा है, बहुत चीजें अगर हम स्पिरिचुअलिटी में जाएंगे तो मिल जाएगा, सेल आ जाएगा, पर चांसेस कम है कि उतना ज्यादा प्रॉफिट मिलेगा क्योंकि सारे लोगों का टारगेट अभी स्पिरिचुअलिटी, फिटनेस वगैरह होगा। अभी पेट्स पे बहुत कम ध्यान दिया जा रहा है जिस तरीके से, तो उस तरीके के नीड्स पे अगर हम अ, जाते हैं तो उस तरीके में हेल्प हो सकता है।
हम्म By the way, I have seen this before के अ, जितने हमारी क्लासेस में आते हैं स्टूडेंट्स आते हैं जो स्टार्ट करते हैं ना, everybody everybody wants to go in health, ठीक है, फैट लॉस के निश में जाना चाहते हैं। उनको फैट लॉस के बारे में ए भी नहीं पता है, एच भी नहीं पता है उनका फैट लॉस का, ठीक है, हेल्थ का एच भी नहीं, आइडिया नहीं है उनको कि बेसिकली किस तरह से इंडस्ट्री काम करती है, ठीक है। रेदर देन आप एक प्रोडक्ट को चूज करके इस बेचना उसको स्टार्ट करो, फर्स्टली आपको उस प्रोडक्ट के बारे में जानना पड़ेगा, मार्केट के बारे में थोड़ी रिसर्च करनी पड़ेगी, ठीक है कि प्रोडक्ट किस तरह से काम करता है, मार्केट एक्चुअल में किस तरह से काम करती है, कंज्यूमर क्या सोचता है इस पर्टिकुलर मार्केट का, ठीक है, उसकी थिंकिंग कैसी है।
एग्जैक्टली।
और यहीं पर ही मेनली affiliate marketing जो मुझे लगता है लोग फेल होते हैं ना, उसका सबसे बड़ा रीजन जो मुझे लगता है वो है मेंटेलिटी। क्योंकि affiliate marketing को लेकर एक इस तरह से लोगों के दिमाग में घुस गया है कि ये रातों रात आपको बहुत अमीर बना सकता है, ये ऐसी चीज है वैसी चीज है, बट अल्टीमेटली ये भी एक बिजनेस है जो आपको एक्चुअल चीजें एग्जीक्यूट करने के बाद में आपको रिजल्ट मिलेंगे जिसमें अब वो एक्चुअल चीजें लोगों को पता नहीं है, राइट। Harsh, आपको याद होगा जब हमारा मेंटरशिप प्रोग्राम चल रहा था, मैंने आपको बहुत सारी चीजें बताई थी कि मार्केट में क्या काम होता है, क्या काम नहीं करता है, राइट। ऑनलाइन बिजनेस में कौन सी चीजें वर्क करते हैं, कौन सी चीजें वर्क नहीं करती है। इनफैक्ट आपके कुछ बैचेस होगी जो अभी ऑनलाइन बिजनेस, कुछ का बिजनेस अभी ऑनलाइन चल रहा था, उनमें से कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने ये सारी चीजें एग्जीक्यूट करी अपनी ऑनलाइन बिजनेस में, उनको वहां पे भी रिजल्ट मिले, राइट।
समझा।
तो ये इंपॉर्टेंट चीज है कि आप ये सभी स्किल को किस तरह से आप एग्जीक्यूट कर रहे हो, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और वो आपको सीखना भी पड़ेगा पहले। तो I think जो मुझे लग रहा है कि सबसे जो बड़ा लूप होल ये है कि लोग मार्केट को नहीं समझ पाते हैं, और जो सबसे बड़ा रीजन ये है कि वो प्रोडक्ट की रिक्वायरमेंट को नहीं समझ पाते हैं, मार्केट की रिक्वायरमेंट को नहीं समझ पाते हैं। कोई भी हम लोग कोई ऑनलाइन बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो क्या हम लोग प्रोडक्ट को ऐसे ही लॉन्च कर देते हैं? नहीं करते ना। पहले हम लोग मार्केट रिसर्च करते हैं, पहले हम लोग जानते हैं कि मार्केट को क्या चाहिए, उसके बेसिस से प्रोडक्ट को लॉन्च करते हैं। Then यही चीज रेप्लिकेट हमें affiliate marketing के अंदर भी करनी होती है, जो कि लोग नहीं करते हैं।
एग्जैक्टली।
तो ऐसी छोटी छोटी बहुत सारी मिस्टेक्स हैं जो कि आपको नहीं करनी चाहिए affiliate marketing के अंदर, जिससे बहुत बड़ा असर पड़ता है। सो Harsh, बेसिकली uh, मुझे काफी लिटरली काफी अच्छा लग रहा है कि आपके रिजल्ट जनरेट हुए हैं, एक ऐसी कम्युनिटी का आप पार्ट बने थे जहां पर बेसिकली uh, आपको जो चीजें हमने बताई, जो चीजें एग्जीक्यूट कराई, आपने वो सारी चीजें एग्जीक्यूट करी as it is. That is the reason कि आपके रिजल्ट भी अच्छे रिजल्ट जनरेट हुए हैं। एंड वो मैं देख पा रहा हूँ, वो मैं जब आप बात कर रहे हो मैं समझ पा रहा हूँ कि आपको मार्केट की कितनी समझ हो गई है अभी, ठीक है, कि किस तरह से एक्चुअल चीजें काम करती हैं affiliate marketing के अंदर, तो वो एक चीजें पता चल जाती है बात करने के तरीके से ही। So what do you think कि uh, मतलब क्या स्ट्रगल रहता है एक न्यूबी का affiliate marketing के अंदर? अगर मैं affiliate marketing for an example, मैं बिल्कुल नया पर्सन हूँ, मैं affiliate marketing स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है, मुझे आइडिया नहीं है कैसे स्टार्ट, तो वो क्या स्ट्रगल फेस करेगा इनिशियली, क्या स्ट्रगल फेस करना पड़ता है किसी भी न्यूबी को affiliate marketing के अंदर?
फर्स्ट ऑफ ऑल तो देखिए, सबसे पहले तो मैंने ज़्यादा टाइम पहले मैंने ज्वाइन किया नहीं है, मैंने फिफ्थ अक्टूबर को ज्वाइन किया है, दो महीने पहले जब आपके साथ ज्वाइन किया था। उससे पहले मैं खुद न्यूबी था। मैं अ, उससे पहले कुछ भी नहीं जानता था सच बताऊं तो। क्योंकि मैंने जितनी भी चीज़ें जानी थी ना वो यहाँ आके पता चली, वो सारी मतलब लगभग वो सारी चीज़ें, उन सारी चीज़ों से कोई अ, फर्क नहीं पड़ने वाला है।
हम्म।
है, ठीक है। तो मेरा ऐसा था कि अ, जब मैंने यहाँ पे आया तो मुझे एक चीज समझ में आया कि न्यूबीज को सबसे पहले तो कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं कि लीड्स कहाँ से लाएं, ठीक है, और प्रोडक्ट क्या चूज करें, फिर चूज कर रहे हैं प्रोडक्ट उस नीश में, तो अब उस नीश में किस प्रोडक्ट को चूज करें, लाइक प्रोसीजर क्या है चूज करने का। लाइक मेरा क्या था कि मैंने मोस्टली प्लगइन्स और ईमेल मार्केटिंग टूल्स यूज किए थे। जैसे कि आपके टीम में टीम मेंबर्स ने टीम मेंबर ने कहा था कि जब सब कोई सोना खोदता है ना, तो फावड़ा बेचने वाला इंसान सबसे ज्यादा पैसे कमाता है। तो आजकल सब कोई बिजनेसेस करने चाह रहा है, सो इंटरनेट पे आना चाह रहा है, तो अभी सबको टूल्स की जरूरत है, लाइक प्लगइन्स चाहिए और ईमेल मार्केटिंग टूल्स चाहिए, मोस्टली ईमेल मार्केटिंग टूल्स। तो मैंने उन सब पे फोकस किया and I use to sell those मतलब थिंग्स। तो और मेरे उसकी वजह से अ, इधर हुए हैं। तो मैंने प्रोडक्ट्स उस तरीके का चूज किया थोड़ा सा कि अ, मैं थोड़ा सा सेफ भी खेल सकूं, क्योंकि टूल्स अभी लगभग सभी को चाहिए, मास ऑडियंस तक भी पहुंच रही थी, और ये ऐसा नहीं है जिसमें बहुत थोड़े से कम, मुझे लगता है कंपैरेटिवली कम अ, भीड़ है, तो उस वजह से मैंने इस तरीके से चूज किया था। तो मेरे हिसाब से तो अभी अ, मतलब ये है। और ऑडियंस के लिए, लीड्स के लिए तो ऑर्गेनिक लीड्स मेरे लिए बेटर थे, अ, क्योंकि अ, तरीके जैसा आप लोगों ने बताया टीम में टीम में जैसा बताने, मैं सीरियसली बता रहा हूँ कि जैसा टीम बताएगी बताई, मैंने एग्जैक्टली वैसे वैसे फॉलो किया हूँ। तो उसके बाद मेरा क्या हुआ कि अ, जैसा ज- अ, उसके बाद जो जो मैंने फॉलो किया तो मेरा अ, सारी चीज़ें ऑर्गेनिकली बहुत ज़्यादा बेटर गई हैं। और मैं अ, मैंने मुझे नहीं उम्मीद थी कि मैं ऑर्गेनिक भी इतना अच्छा अर्न किया जा सकता है बहुत, क्योंकि सारे बोलते हैं एड्स चलाओ, एड्स के थ्रू रिजल्ट आते हैं। इनबाउंड मार्केटिंग का जो और कॉन्सेप्ट है, इनबाउंड मार्केटिंग के बारे में, और इनबाउंड लीड्स जो आए ना, वो लीड्स के थ्रू मैंने ज़्यादा कन्वर्जन्स किए थे।
ग्रेट। तो बेसिकली आप ये बोल रहे हो कि इनबाउंड मार्केटिंग ने सबसे ज्यादा हेल्प करी है आपको affiliate marketing के अंदर, जो भी चीजें आपने मेंटरशिप प्रोग्राम में बेसिकली सीखी है। क्योंकि एक ये चीज ना माइंड में, ये आपकी गलती नहीं है ना, ये अ, मतलब जितने भी न्यूबीज हैं उनकी गलती है कि ऑर्गेनिक मार्केटिंग से रिजल्ट नहीं आए, उनकी ये थिंकिंग होती है।
एग्जैक्टली।
क्योंकि हम लोगों ने एटमोस्फेयर ऐसा क्रिएट किया हुआ है बाहर कि भाई ऑर्गेनिक मार्केटिंग के थ्रू रिजल्ट ही नहीं आ सकते हैं। ठीक है, अगर ऑर्गेनिक मार्केटिंग कोई पर्सन बोलता है तो उसके दिमाग में सिंपल सी चीज आती है कि एस ई ओ करना पड़ेगा, शायद हो सकता है, और एस ई ओ में तो टाइम लगता है। ठीक है, एस ई ओ में तो टाइम लगेगा फिर। ठीक है, अगर आपको दो, दूसरे की पोस्ट पे जाके कमेंट करो या फिर सामने से जाके डी एम करो, लोगों को लगता है ये ऑर्गेनिक मार्केटिंग है, या फिर जाकर अपना फेस रिवील करो, रील्स बनाओ जाकर, ठीक है, तो ये ऑर्गेनिक मार्केटिंग है। बट ये सच में ऑर्गेनिक मार्केटिंग नहीं है। इसके अलावा बहुत ऐसी स्ट्रेटेजीज हैं जो आपको अभी तक मार्केट में पता ही नहीं है कि एक्चुअली में क्या चीजें वर्क करती हैं। देखो, जो चीजें नाइन्टी परसेंट लोगों को पता है ना, उससे कभी रिजल्ट नहीं आते हैं, ये सभी लोग एग्री करेंगे। जो टेन परसेंट चीज आपको नहीं पता है ना, वही रिजल्ट आपको लाकर देती है।
एग्जैक्ट।
टेन परसेंट चीज ही आपको हमेशा रिजल्ट लाके देती है, लेकिन आपको वो टेन परसेंट चीज जाननी पड़ेगी कि एक्चुअली वो टेन परसेंट है क्या। ठीक है, जो मैं यहाँ पर इतना बोलता हूँ, psychological marketing, inbound marketing, omni presence marketing, performance marketing, specially psychological based email marketing, राइट। कौन कर रहा है आज के टाइम में? बहुत कम लोग हैं, और जो भी कर रहे हैं ना उनके रिजल्ट आ रहे हैं। लाइव एग्जाम्पल Harsh सामने अभी, ठीक है। सो करो चीजें, एग्जीक्यूट करोगे जब भी आप लोगों के लिए बेटर रहेगा, जब भी आपको भी रिजल्ट मिलेंगे, ठीक है। अभी मुझे पर्सनली क्यों इतना ज्यादा मतलब एक तरीके से प्राउड क्यों फील होता है कि जितने भी लोग आते हैं इस प्लेटफॉर्म के ऊपर और जितने भी लोग आगे काम स्टार्ट करते हैं, ठीक है, हम लोग एक ऐसा एटमॉस्फेयर क्रिएट करते हैं यहाँ पर। आप लोगों को पता है कि एक ऐसा एटमॉस्फेयर क्रिएट होता है हम आ, हमारी क्लासेस में कि जो आपको चीजें एग्जीक्यूट करने की तरफ ज्यादा बढ़ावा देता है कि भाई एग्जीक्यूट करो, एग्जीक्यूट करो, एग्जीक्यूट करो, ठीक है। जब आप चीजें एग्जीक्यूट करते हो तो आपको उस टाइम रिजल्ट आने स्टार्ट होते हैं। तो अगर आपको एक होता है खाली एक पर्सन आपको नॉलेज दे रहा है, ठीक है, कि भाई ये करो, ये करो, ये करो, ठीक है, इस तरह से ये चीजें ऐसी होती हैं, ये चीजें ऐसी होती हैं, ये चीजें ऐसी होती हैं। अब आप वो चीजें दिमाग में डाल रहे हो अपने। एक होता है कि आप साथ में नॉलेज ले रहे हो, उस नॉलेज को साथ साथ में एग्जीक्यूट भी कर रहे हो। रिजल्ट तो एग्जीक्यूशन से आएंगे, रिजल्ट नॉलेज से थोड़े ना आते हैं, नॉलेज से रिजल्ट नहीं आते हैं, रिजल्ट आते हैं एग्जीक्यूशन से, ठीक है। भले ही वो आप अपनी नॉलेज से कर रहे हो, भले ही आप दूसरे की नॉलेज से काम कर रहे हो, रिजल्ट आपको एग्जीक्यूशन से मिलने वाले हैं। सो मेक श्योर जितने भी लोग स्टार्ट करते हैं, कुछ चीजें आपको पता चलती है, उनको एग्जीक्यूट करो। मैं आपको हमेशा से यही चीज फोकस करता हूँ, जितने भी मेरी क्लासेस चलती हैं, जो भी चीजें हम लोग बोलते हैं, मेन फोकस जो रहता है एग्जीक्यूशन पे, क्योंकि हमें पता है कि रिजल्ट एग्जीक्यूशन से ही आने वाले हैं। That is the reason, जैसे Harsh ने बताया सपोर्ट टीम का, तो I would like to add some points here कि हम लोग यही रीजन है कि हम लोग व्हाट्सएप पे खाली ये नहीं बोलते कि आप टेक्स्ट करो, हम लोग बोलते हैं भाई जूम पर आना हो जूम पर आओ, कॉल करनी हो टीम को तो कॉल करो। इसलिए हम लोग सेपरेट नंबर प्रोवाइड कराते हैं हर एक बैच के लिए, और इसलिए हम लोग ज्यादा लोगों को ऐड नहीं कराते हैं एक बैच में। एक सेपरेट नंबर प्रोवाइड कराने का मतलब ही यही है कि अगर आपके पास में कभी भी जब आप एग्जीक्यूट करने के लिए बैठ रहे हो चीजों को, आपको डाउट आ रहा है, कुछ चीजें नहीं हो रही हैं, इंस्टेंटली फोन उठाओ, कॉल मिलाओ और टीम से बात करो और प्रॉब्लम सॉल्व करो, ठीक है। यही तरीका भी होता है। जब मुझे कोई प्रॉब्लम आ रही है तो सामने से अगर जब भी प्रॉब्लम सॉल्व हो रही है, सो वो जब भी चीजें मैं सही से फ्लो के साथ में एग्जीक्यूट कर सकता हूँ। तो that is the reason कि ऐसी छोटी छोटी चीजें हैं जो बहुत ज्यादा हेल्प करती हैं आपको, आपकी बेसिकली uh, जो चीज आप एग्जीक्यूट कर रहे हो एग्जीक्यूशन में आपकी, कि अगर आपके पास में कोई प्रॉब्लम आ रही है, मैं बोलता हूँ चौबीस घंटे के अंदर सोल्व हो जाएगी, ठीक है। अब चौबीस घंटे के अंदर सोल्व हो रही है, बट अल्टीमेटली मुझे तो अभी सोल्यूशन चाहिए उस चीज का। तो इस तरह का सपोर्ट भी देना बहुत, मैं बोल मैं खुद बोलूंगा क्योंकि अभी मैं ये चीज कर रहा हूँ तो मुझे पता है कितना टफ है इस टाइम पे। बट आप अगर, मैं ये नहीं बोलूंगा कि सौ लोगों के साथ में काम करो, मैं बोलता हूँ दस लोगों के साथ में काम करो, लेकिन दस के दस लोगों को अच्छी जो भी आपने कमिटमेंट की हुई है उस कमिटमेंट पर खड़ा करो दस के दस लोगों को, वो उस बात में मजेदारी है, ठीक है। और जो मुझे लगता है पर्सनली कि जितने भी लोग लोगों ने एग्जीक्यूट करी है अभी तक चीजें, सब लोगों के रिजल्ट आ रहे हैं। एंड uh, ये जब एक ऐसा एटमॉस्फेयर बनता है तो मजा भी आता है काम करने में साथ में, और मोटिवेशन भी मिलती है, ठीक है। सो Harsh, मुझे आप बताओ जितने भी न्यूबीज हैं यहाँ पर जो हमारा पॉडकास्ट देख रहे हैं, uh, इन लोगों के लिए स्पेशली कि आपके अकॉर्डिंग सबसे बेहतरीन प्लेटफॉर्म कौन सा है इनिशियली स्टार्ट करने के लिए affiliate marketing?
इनिशियली स्टार्ट करने के लिए I think आपके फर्स्ट ऑफ ऑल तो सीरियसली मैं एक चीज टीम सपोर्ट के रिलेटेड बोलना चाहूंगा कि मैंने एक बार मैं एक बार अ, मतलब इनबाउंड मार्केटिंग के बीच में ही एक जगह पे फंस गया था। ठीक है, मैंने अराउंड नौ अ, सवा नौ बजे के आसपास रात को मैंने टीम में मैसेज डाला है व्हाट्सएप पे। ठीक है, मुझे उसका रिप्लाई, मैं अब अ, मुझे खुद विश्वास नहीं हो रहा कि इतना अच्छे तरीके से इतना फ्लुएंटली आप लोग कैसे मैनेज कर रहे हो, बट मुझे पांच मिनट के अंदर उसका रिप्लाई आ गया कि कैसे उस लीड को कन्वर्ट करने में हेल्प करना है। वो भी ऑर्गेनिक मार्केटिंग में था, इनबाउंड में। ठीक है, जो मैंने कभी उम्मीद नहीं किया था कि इस तरीके से भी कोई मतलब सपोर्ट कर सकता है। फर्स्ट ऑफ ऑल इस वजह से इतने तरीके से ना अ, मुझे अ, जितनी हेल्प मिली है टीम से, आ, वहां पे ऐसे ऐसे पांच पांच मिनट के भीतर मुझे सपोर्ट मिला है, उस वजह से भी कई सारे लीड्स कन्वर्ट हुए हैं। ठीक है, एंड जो आपका क्वेश्चन था कि प्लेटफॉर्म के बेसिस पे, तो प्लेटफॉर्म आपका I think execution जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है first of all. Second चीज, आपको थोड़ी सी नॉलेज होनी चाहिए। नॉलेज होने के बाद जब आप एग्जीक्यूट करते हो then and उसके बाद आपका ये कन्वर्जन होता है, राइट। तो लाइक वॉरियर प्लस और Clickbank जो यूएसए के लीड्स थे, उन सबके वो सबका जो लीड है वहाँ का, तो उन सबके को कन्वर्ट करने के लिए तो फर्स्ट ऑफ ऑल या प्लेटफॉर्म्स के बारे में लाइक अगर ले- किसी बिगिनर्स को स्टार्ट करना है ना, तो पहले बात तो वहाँ का प्लेटफॉर्म, लाइक प्लेटफॉर्म्स के बारे में तो कोई टेंशन ही नहीं है, कोई मतलब सेकंड बात ठीक अ, सोचने की भी जरूरत नहीं है।
क्योंकि जैसा भी हम लोग मेंटरशिप प्रोग्राम में भी हम लोग ये चीज़ बोलते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन मैंने क्यों हाईलाइट किया, बहुत लोगों के ये क्वेश्चन होते हैं कि भाई हम कौन से प्लेटफॉर्म पे स्टार्ट करें। लेकिन कल ही हमारा आ, कल हमारी एक क्लास हुई थी जो कि एक नया बैच हमारा अभी चला था, तो उस चीज़ के लिए हमारा प्लेटफॉर्म को लेकर एक पर्टिकुलर क्लास हुई जिसमें हम लोग ने स्पेशली ये चीज़ हाईलाइट कर दिया कि भाई प्लेटफॉर्म उतना ज़्यादा मैटर नहीं करते हैं। ठीक है, तो मैटर प्लेटफॉर्म क्यों नहीं करते हैं, क्योंकि देखो सिंपल सी चीज़ है, आप अमेज़न कर रहे हो कर रहे हो आप फ्लिपकार्ट कर रहे हो। अब मुझे चाहिए एक अच्छी क्वालिटी की जीन्स, ठीक है, मुझे चाहिए अच्छी क्वालिटी की जीन्स, ठीक है, और अगर मेरे पास में कोई पर्सन मुझे जीन्स लाकर दे रहा है तो क्या ये मैटर करता है कि मैं फ्लिपकार्ट से मंगा रहा हूँ या अमेज़न से मंगा रहा हूँ? बताओ मुझे, मुझे मैटर करेगा ये चीज, या मुझे जीन्स से मतलब है या मुझे प्लेटफॉर्म से मतलब है? जीन्स से मतलब है ना। सो यही चीज काम करती है एग्जैक्टली
एग्जैक्टली, बट बट यहाँ पर भी होता है एक चीज कि लाइक आप किस कंपनी पे बिलीव करते हो, तो I think मैंने अ, मैंने अकाउंट बनाया है Clickbank पे बनाया है, मैंने डिजिस्टोर ट्वेंटी फोर को यूज किया था, अ, मैंने वॉरियर प्लस को यूज किया था, राइट। तो मैंने वॉरियर प्लस को मैं अभी ज्यादातर बेटर मानता हूँ, बेटर है मेरे लिए।
कि रिजल्ट वहां से आ रहे हैं।
एग्जैक्टली।
<laughs> जहां से रिजल्ट अच्छे आएंगे वो हमारे लिए बेस्ट प्लेटफॉर्म है।
वो हमारे लिए बेटर है।
सही बात है। <laughs> Right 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 right. So what do you think Harsh, basically before mentorship, मैं अभी मेंटरशिप की बात मैं करी करूंगा ही नहीं। बिफोर मेंटरशिप दो चीजें होती हैं। जब आप affiliate marketing स्टार्ट करते हो ना, तो आपको एक होता है कि आपको मिसगाइड होते हैं आप, ठीक है, आप होते हो मिसगाइड। मिसगाइड किस चीज को लेकर होते हो कि आपको कोई पर्सन बोलता है कि हेल्थ की निश में काम करो, आप देखते हो अच्छा यूट्यूब पर सब लोग हेल्थ की निश में काम कर रहे हैं, मुझे भी हेल्थ की निश में काम करना चाहिए। सब लोग अच्छा ऐड चला रहे हैं तो मुझे भी ऐड चलाने चाहिए, शायद शायद मेरे रिजल्ट आ जाएंगे। कुछ लोगों ने ट्वेंटी फोर आवर का चैलेंज किया हुआ है यूट्यूब के ऊपर, जो कि गूगल एड के थ्रू सेल जनरेट करके दिखाएंगे Clickbank के ऊपर, ठीक है, अच्छा इनके लाइव रिजल्ट आ गए हैं, चलो मैं भी ये एग्जीक्यूट करता हूँ। So Harsh, what do you think कि जो भी चीजें लोग एग्जीक्यूट करते हैं यूट्यूब को देखकर, ठीक है, उन लोगों में और स्पेशली जो चीजें समझ कर, मार्केट को समझ कर, एक्चुअल affiliate marketing को समझ कर जो चीजें एग्जीक्यूट करते हैं, कितना बड़ा डिफरेंस रहता है इन दोनों चीजों में?
हाँ, तो फर्स्ट ऑफ ऑल कि आ, ये वॉरियर प्लस और Clickbank तो प्लेटफॉर्म्स है, लाइक मार्केट प्लेसेस हैं, ठीक है, जहाँ से प्रोडक्ट्स यूज कर सकते हैं। और जो ये यूट्यूब वगैरह के जो वीडियोस हैं उन सबको आप देख के ट्वेंटी फोर आवर्स और इन सब में I think जो एक personal one to one mentorship में आपको एक गाइडेंस मिल रहा होता है लाइव में, जिसमें आप मेंटरशिप में पूरा कंप्लीटली हर एक चीज को समझ कर उसके बाद फिर उसको अप्लाई करते हो वहां पे एक, और यहाँ पे आप एक ही बंदे को आपको हजारों लोग देख रहे हैं, लाखों लोग कई बार देखते हैं उन चौबीस घंटे वाले वीडियोस को जो आपने बोला उस तरीके के वीडियोस को।
हम्म।
तो I don't think, और मुझे लगता नहीं है कि वहां पे ना कि रिजल्ट आते होंगे। अगर पैसा आप लगा रहे हो, अगर आपका कुछ एक्सपीरियंस है पहले का तो वो अलग बात है, बट एक बिगिनर्स के लिए वो प्लेटफॉर्म में आपको खो कर, मतलब अपना अमाउंट को रिस्क में डालकर सीखना, और एक जहां पर आपको पता है कि ये बंदा आपको कर रहा है, आपको रिजल्ट्स दिखा रहा है चीजों का, और उसके बाद उस चीज के हर एक स्टेप को दिखा रहा है, बता रहा है, एंड then उसके बाद वो हर एक स्टेप में आपको करने में भी गाइड कर रहा है, एंड then उसके बाद आप वहां से अर्न कर रहे हो, तो वो चीज I think better है, बहुत ज्यादा बेटर है कि वो चौबीस वो यूट्यूब में लाइव देख के या वीडियोस को देखकर आप करना तो सीख जाओगे, जरूर सीख जाओगे, पर जो चीज में आपको शायद वहां से करने में छह महीने लगेंगे वो आपको यहाँ से शायद फर्स्ट एड या सेकंड एड से ही आपको, या फर्स्ट बार में ऑर्गेनिक में या उस तरीके से आपको रिजल्ट्स मिलने लगेंगे।
सो Harsh, आप लोग आप बताइए बेसिकली आप किस नीश के अंदर काम करते हैं अभी करंट में?
मैं तो सॉफ्टवेयर नीश में जैसे कि प्लगइन्स और अ, मैंने उसके बारे में बताया, एंड उसके अलावा लाइक चीज़ें हैं इनबाउंड मार्केटिंग और अ, आपका omni
Presence marketing.
Omni presence marketing हो गया, आपका ईमेल मार्केटिंग के जो तरीके हैं आपके जो आपने यूज किए हैं आपके लाइव मेंटरशिप में है, वो मैंने यूट्यूब पे तो नहीं देखा है, पहली बात।
वो उसका तो एग्जिस्टेंस ही नहीं है कि यूट्यूब पे कहीं एग्जिस्टेंस भी हो उसका। तो I don't think कि उन सारी चीजों के बिना अभी के टाइम पे लाइक मतलब जितने भी अभी नए नए टूल्स, नए नए तरीके आ रहे हैं, लोग जितना अवेयर हो रहे हैं, उन सब के बिना I don't think कि उतना अप्रोचेबल है affiliate marketing को स्टार्ट करना, राइट। तो अ, आपका ईमेल मार्केटिंग के तरीके, जो ईमेल मार्केटिंग के टूल्स हो गए उनको करने के लिए, फिर ओमनी प्रेजेंस के जो तरीके हैं बहुत अलग है।
राइट। अच्छा अच्छा, अ, एक चीज़ और मैं पूछना चाह रहा हूँ कि सब लोग ये जानना चाहते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं ना यूट्यूब पे, स्पेशली यूट्यूब पर ऑनलाइन पे काफ़ी लोग हैं अ, कि जो बोलते हैं कि जिन लोगों को स्पेशली बोलते भी क्या है, जिन लोगों को बहुत प्रॉब्लम आ रही है कि Clickbank पर अकाउंट नहीं बन पा रहा है, ठीक है, इसके बारे में जैसे हमारी क्लासेस भी हुई थी, ठीक है, तो specially what do you think के Clickbank पर अकाउंट जो डिसेबल हो रहे हैं लोग, सो वही के जो Clickbank के अकाउंट डिसेबल वाली प्रॉब्लम है, ठीक है, जो कि अ, काफी लोगों को आ रही है, ठीक है, Clickbank के ऊपर, सो what do you think के इस प्रॉब्लम को, सो इसके बारे में क्या कहना है आपको, मतलब Clickbank की जो सस्पेंड हो रहा है अकाउंट, बार बार डिसेबल हो रहा है Clickbank के ऊपर?
ओके, तो Clickbank का ऐसा था कि अ, जब मैंने स्टार्टिंग में स्टार्ट किया था ना, यूट्यूब से देखना स्टार्ट किए थे, और जब मेरी affiliate marketing की जर्नी स्टार्ट हुई थी, तो उस समय मैंने अ, ये Clickbank का ही अकाउंट उस समय ही बना लिया था, तो उस समय तो इतना प्रॉब्लम नहीं आ रहा था। तो वही अकाउंट अभी ऑलमोस्ट Clickbank के लिए स्पेशली चलता आ रहा है, तो उसमें तो मुझे ऐसा कुछ प्रॉब्लम फेस नहीं हुआ है।
ओके, तो मैं इसके ऊपर कुछ मैं बोलना चाहूंगा क्योंकि अ, काफी न्यूबीज हैं जिनको ये प्रॉब्लम आ रही है अभी करंट में, और मैं ये चीज बार बार बोल रहा हूँ कि एक प्लेटफॉर्म अगर आपको काम करने के लिए नहीं बोल रहा, नहीं अलाउ कर रहा है, सो उसके पीछे मत भागो, ठीक है। सेम प्रोडक्ट्स जो आपको Clickbank पर हैं, जिस नीश के ऊपर आप काम करना चाहते हो, स्पेशली हेल्थ के लिए लोग ज्यादातर जाते हैं Clickbank के ऊपर। If you want to work in health niche in particular ClickBank, ठीक है, ऑन पर्टिकुलर Clickbank, तो ऐसा नहीं खाली Clickbank के ऊपर ही आप उन पर्टिकुलर प्रोडक्ट को सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। आपके पास में डिजी स्टोर ट्वेंटी फोर भी है जो आपको अच्छी तरह से आपको ट्रीट करेगा अल्टीमेटली, तो आप जाओ वहां पे साइन अप करो, उस तरह के प्रोडक्ट को आप वहां पे सेलेक्ट करो। तो आप एक प्लेटफॉर्म के चक्कर में अपनी जर्नी पे क्यों असर डाल रहे हो इतना, ठीक है, क्योंकि जितने भी लोग हैं यहाँ पे कि जिनको affiliate marketing करनी है और Clickbank पर अकाउंट नहीं बन रहा है, वो इस चीज को लेके बैठे हुए हैं खाली कि मुझे करनी तो है लेकिन Clickbank पर अकाउंट नहीं बन रहा है। अरे भाई, एक पर्टिकुलर अकाउंट आपका अगर नहीं बनाने दे रहा है सो मत करो उस प्लेटफॉर्म के ऊपर काम, दूसरा प्लेटफॉर्म पर चले जाओ, वहां पर काम करो। प्लेटफॉर्म मैटर करता ही नहीं है इतना, मैटर करते हैं प्रोडक्ट्स, मैटर करती है मार्केट, मैटर करता है कंज्यूमर, मैटर करता है आप क्या प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो अपने प्रोडक्ट के थ्रू, ठीक है, ये मैटर करता है बेसिकली, ठीक है। अगर आप इन पर्टिकुलर चीजों पे काम करोगे, आप वॉरी प्लस पे काम कर लो अगर ऐसी बात है तो, जेवीसू पे काम कर लो आप, ठीक है, क्योंकि अगर आपका भी करंट में अकाउंट नहीं बन रहा है, ठीक है, चलो आप, मैं बोलता हूँ आपका अकाउंट बन भी गया, ठीक है, आपने सेल भी जनरेट कर ली, जो चीजें मैंने बताई उसको एग्जीक्यूट करके आपकी सेल भी जनरेट हो जाएगी, फिर उसके बाद में आपका अकाउंट डिसेबल हो गया, फिर क्या करोगे?
लाइक मैंने अ, जब स्टार्ट किया था तो मेरा अ, ये Clickbank से नहीं आ रहे थे सेल। मैंने ट्रांसफर मैंने मोस्टली सारे चीजें वॉरियर प्लस पे स्टार्ट किया तो अच्छे खासे सेल आने लगे, ठीक है। तो मेरा ऐसा है कि मेरा मानना है कि आखिरकार है तो मार्केट प्लेस ही। आप अमेज़न से अ, कोई कपड़ा खरीद रहे हो या एम ये अमेज़न से या फ्लिपकार्ट से, नो मैटर, या मिंत्रा से, ठीक है। ब्रांड तो आपको चाहिए ना, आपको तो वो प्रोडक्ट चाहिए, वो प्रोडक्ट आप कहीं से भी ले रहे हो, प्राइस तो सेम ही रहने वाला है, सारी चीजें तो सेम ही है।
Right
आप अमेज़न यूज कर रहे हो, मिंत्रा यूज कर रहे हो, फ्लिपकार्ट यूज कर रहे हो, doesn't matter.
right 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 right, सही बात है।
या
तो अ, बहुत बढ़िया। तो अभी तक हर्ष लिटरली, तो हर्ष एक बार अ, अपनी स्क्रीन शेयर करो आप, एंड then आप सब लोगों को, जितने लोग हैं यहाँ पे, अ, आप इन लोगों को अपना एक बार डैशबोर्ड दिखाओ जो कि करंट में आपका भी है।
हाँ, मैं वही कर रहा हूँ, मैं स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ। Yes, one second.
okay, तो यहाँ पे स्क्रीन शेयर कर, स्क्रीन अपना शेयर कर दिया हर्ष ने।
या ये है मेरा ये है मेरा डैशबोर्ड।
ठीक है, तो आप एक बार एफिलिएट के अंदर आ जाइए। तो कुछ सारी चीज़ें इसलिए लाइव यहाँ पर हो रही है भाई।
वन सेकंड, मैं लॉग आउट करके दिखा देता हूँ।
चलो ठीक है। <laughs> ग्रेट। देखो, रिजल्ट जनरेट करना इतनी बड़ी बात नहीं है, बट आपको चीज़ें सीखनी पड़ेंगी रिजल्ट जनरेट करने के लिए, वो चीज़ है। लेकिन लोग सीखने के लिए रेडी नहीं होते हैं। तो मैं एक चीज़ मानता हूँ कि आप लोग अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के लिए लाखों रुपए खर्च कर देते हो, जो कि आपको एक लिटरली जॉब के लिए रेडी करते हैं बेसिकली, ठीक है। लेकिन जो चीज़ सच में आपको एक अच्छा करियर बना के दे सकती है, ठीक है, मैं एक पर्टिकुलर affiliate marketing की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं ये एक खाली इस चीज़ की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं एक जनरली बात कर रहा हूँ। तो उसमें भी अगर आपको किसी दूसरी चीज़ में भी इंटरेस्ट है, ठीक है, जो आप करियर बनाना चाहते हो, तो आप उसमें भी इन्वेस्ट करो। मैं जस्ट इतना बोलूंगा, क्योंकि जॉब रेडी होना, अगर आप जॉब रेडी होने के लिए आपने लाखों रुपए खर्च कर दिए हैं, सो उसके लिए भी आपको थोड़ा बहुत एफर्ट डालने पड़ेंगे भाई, सिंपल सी चीज़ है। ठीक है, तो अभी लॉगिन
वन सेकंड, ये शायद मेरा इंटरनेट स्लो चल रहा है। या
कोई प्रॉब्लम नहीं है। Okay great. सो हर्ष ने बेसिकली लॉगिन तो हो गया है, डैशबोर्ड में आकर
या वन सेकंड।
या या look at the results, great.
या so this is my result.
आज के हैं three hundred and ten dollar, ठीक है, या एंड
ये आज का। या ये आज का मेरा three hundred and ten dollar है, ये कल का था टू एटी फोर डॉलर्स का।
ठीक है, इस हफ्ते में तेरह सौ डॉलर से ज़्यादा का अफिलिएट कमीशन जनरेट हुआ है।
और ये लास्ट, यस,
अच्छा, इस महीने के अंदर सात हजार से ज़्यादा, मतलब लगभग लगभग साढ़े सात हजार डॉलर
साढ़े सात हजार डॉलर के आसपास का है। और स्पेशली इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि इसका फाइव थाउजेंड डॉलर का अमाउंट जो है वो आपका कम्प्लीटली मेरा ये है ऑर्गेनिक मार्केटिंग का, फाइव थाउजेंड का।
ऑर्गेनिक मार्केटिंग से है। क्लैपिंग तो बनती है यार इस बात पे, मतलब क्लैपिंग तो बनती है कि एक पर्सन बाईस साल का लड़का है अभी, मतलब इतनी एज नहीं है, बाईस साल का लड़का है, और जो एफर्ट आपको यहाँ पे डालने पड़ते हैं वो उसका रिजल्ट आपको दिखता है डैशबोर्ड के ऊपर फिर। ग्रेट, बहुत बढ़िया, फर्स्ट क्लास, ग्रेट Harsh, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, that's amazing, that's amazing. तो इसमें आपने बोला कि पाँच हजार इसमें बिल्कुल आपके ऑर्गेनिक है, राइट? बहुत बढ़िया, फर्स्ट क्लास,
हाँ एग्जैक्टली।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। तो एक कोई टिप देना चाहोगे यहाँ पे जितनी ऑडियंस है जो न्यू भी आए हुए हैं, एक टिप देना चाहोगे इन लोगों को affiliate marketing के लिए?
और स्पेशली मैंने इसमें ऑर्गेनिक के लिए यूट्यूब, इंस्टाग्राम, फेसबुक, इन तीनों प्लेटफॉर्म का ही इस्तेमाल किया है मोस्टली।
कोई ऐसे, हाँ एग्जैक्टली, जो मतलब हम एक्चुअली लोग सोचते हैं कि एस ई ओ ये सारी चीज़ों को जो एक्चुअली हम लोगों ने बताया हुआ है वो ये आपने एग्जीक्यूट करा है।
हैं कि
अच्छा, कोई टिप वगैरह इन लोगों को देना चाहोगे यहाँ पर जितने लोग आए हैं affiliate marketing के रिगार्डिंग कि स्टार्ट करो या फिर आ, किसी भी चीज़ के लिए आप टिप कोई देना चाहते हो?
एग्जैक्टली। और टिप तो बस यही रहेगा कि अगर अ, ये दो कि पहले तो जो मतलब मेंटरशिप में है कि जैसा टीम बोलती है, जैसा आप बताते हैं एग्जैक्टली वैसे का वैसे रोड मैप दिया हुआ है कम्प्लीटली, हर एक चीज जस्ट उसको फॉलो करते जाना है। एंड सेकंड डाउट तो रखना नहीं है फर्स्ट ऑफ ऑल, कि बहुत से लोगों को डाउट होता है कि इतना मैंने कर दिया है इसके बाद होगा कि नहीं होगा। फिर जो मतलब मेंटर होते हैं, कई बार मेंटर्स पे भी डाउट आ जाता है कि मेंटर जो बता रहा है वो सही बता रहा है कि नहीं बता रहा है, चीजें बदलती जाती है। जैसे आज के टाइम में ए आई आ गया है, ए आई की चीजें हो गई है, उन सब की वजह से और भी ज्यादा डाउट आने लगता है। तो पहली बात तो वो डाउट को खत्म करना होगा। सबसे पहले तो अपनी साइकी को ठीक करना होगा कि हाँ मैं कर सकता हूँ, मैं I can earn this much amount and this is nothing, जो कि मैंने मतलब सिर्फ ये वन मंथ का था, तो ये तो कुछ भी नहीं है अगर वन मंथ में है तो। ओ I think मैं अगर आपके साथ रहा तो और ज्यादा अर्निंग कर पाऊंगा आपसे सीख कर।
नहीं, बिल्कुल डेफिनेटली। अभी तो अभी तो आपने अक्टूबर में ज्वाइन किया था, ठीक है।
बिल्कुल। एग्जैक्टली।
तो बेसिकली आपने बोला कि फाइव अक्टूबर के बैच में आपने ज्वाइन किया था, ठीक है।
एग्जैक्टली।
जैसे हमने अभी रिजल्ट्स देखे हैं, रिजल्ट्स अनबिलीवेबल हैं। पाँच हज़ार डॉलर से ज़्यादा आपने बिल्कुल ऑर्गेनिक मार्केटिंग से किया हुआ है। That's again amazing, ठीक है। I think जितने लोग हैं यहाँ पर सब लोग इंस्पायर हुए होंगे आज की स्टोरी से। और uh, मैं एक चीज़ जस्ट मैं ऐड ऑन करना चाहूँगा कि अगर आपको लिटरली करनी है ना, affiliate marketing करनी है, जिस इंडस्ट्री में आपको काम करना है, आपको एग्जीक्यूट करनी पड़ेंगी चीज़ें, ठीक है। अगर आप चीज़ें एग्जीक्यूट करोगे तो डेफिनेटली आपके रिजल्ट आपको डेफिनेटली मिलेंगे, ठीक है। अच्छा अ, Harsh, Harsh, basically जैसे आपने बोला कि फाइव अक्टूबर के बैच में आपने ज्वाइन किया, तो मेंटरशिप प्रोग्राम में ज्वाइन किया, then what's your review about the mentorship program, मतलब कैसा रहा आपकी जर्नी, कैसी रही मेंटरशिप प्रोग्राम की?
Uh, Is there any point of giving six out of five?
<laughs>
अगर वो होता ना तो I think I will give that, क्योंकि uh, मैंने बोला ना कि मैंने जय राजपूत का कोर्स लिया था, वहां पर मेरे नब्बे हजार का मैंने तो मेंटरशिप प्रोग्राम लिया, then fifty thousand plus मैंने उसमें एड्स में भी इन्वेस्ट कर दिए, जो कि नहीं हुआ, जो कि कुछ भी रिजल्ट्स नहीं थे मेरे। मैं लिटरली बता रहा हूँ, फिफ्टी थाउजेंड का इन्वेस्ट करके शायद मेरे एक या दो सेल आए होंगे, और वो भी बहुत मतलब बहुत खराब था।
ओ
और वहाँ का एक्सपीरियंस और यहाँ पे मतलब मुझे organically five thousand dollar in one month, तो ये मतलब no words for that review, क्योंकि रिव्यू में आप बताओगे जो कि uh, बताने लायक हो। मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ कि मेरे पास बताने लायक कुछ बचा नहीं, क्योंकि सारी चीजें मैंने आपसे सीखी, सारी चीजें मैंने आपसे uh, आपके टीम के थ्रू गया मैं, और then I earn this much.
thank you so much Harsh for coming. और जितने सब लोग यहाँ पर आए हैं, जितने लोग देख रहे हैं, इनफैक्ट मैं ये यूट्यूब पर यूट्यूब पर भी डालूंगा, तो I think जितने लोग यूट्यूब पर भी देख रहे होंगे अभी, तो सब लोगों के लिए इस एक इंस्पायर्ड बहुत लोग हुए होंगे आज के पॉडकास्ट से। और अगर आप मुझे बताओ कि अगर कोई लड़का बाईस साल की उम्र में इतना कर सकता है तो क्या आप नहीं कर सकते? डेफिनेटली आप भी कर सकते हो, ठीक है। हर्ष में कोई ऐसी स्पेशल चीज नहीं है, मुझ में कोई ऐसी स्पेशल चीज नहीं है जो कि हम लोगों को रिजल्ट जनरेट करने के लिए मजबूर कर रही है। बट एक चीज है स्पेशल, वो मैं बोलूंगा, जिनके लोगों के रिजल्ट आ रहे हैं स्पेशली, कि उन वो लोग एक्शन लेते हैं, हम लोग हम जैसे लोग एक्शन लेते हैं कुछ भी करने के लिए, ठीक है। हमें एग्जीक्यूशन की बहुत तगड़ी आदत है, ठीक है। अगर हमें कुछ करना है तो हम एग्जीक्यूट करते हैं, सिर्फ सोचते नहीं है, ठीक है। अच्छा, एक हर्ष, एक चीज और मैं पूछना चाह रहा हूँ बस खाली कि अभी फैमिली में कितने लोग हैं आपके?
मेरे फैमिली में तो चार लोग हैं, मेरे पापा, मम्मी, मैं और मेरी छोटी बहन है।
चार लोग हैं।
मैं पापा का
ओके, घर में हाईएस्ट अर्नर कौन है अभी करंट में?
अभी हाईएस्ट अर्नर तो मैं ही हूँ, क्योंकि पापा का आ, पापा का
<laughs> बहुत बढ़िया, मस्त है। बाईस साल की उम्र में लड़का हाईएस्ट अर्नर बना हुआ है घर के अंदर। <laughs>
पापा का एक छोटा सा आ, बस शॉप है, आ, किराने का शॉप है।
अच्छा, ओके।
आ, तो और उन्होंने ही मतलब मेरे पूरे जर्नी में बहुत ज़्यादा हेल्प किया। इवन मैंने उन्होंने जब मैंने फर्स्ट ये जब मैंने मेंटरशिप प्रोग्राम परचेज किया था तो उन्होंने आ, शायद किसी से उधार लेकर मुझे पैसे दिए थे। <laughs> एंड now I think उनका सपोर्ट नहीं होता तो मैं नहीं कर पाता इतना। और thank you for that too कि आपने उस समय अ, मैं मतलब इतने अच्छे तरीके से हेल्प किया कि पापा ने, पापा कहते हैं कि now I am proud of you. And एक पापा से ये सुनना बहुत बड़ी बात है मेरे लिए तो, और हम जैसे मिडिल क्लास लड़कों के लिए तो ये तो बहुत बड़ी बात है कि पापा ने कहा ऐसा कुछ।
Great, very inspiring, very inspiring. अच्छा था, बहुत मजा आया। और यही चीज एग्जैक्टली मोटिवेट होता है।
और ये जो राजपूत वाला था, जय राजपूत का जो मैंने कोर्स लिया था उसमें पापा ने उधार दिया था, तो वहाँ पे वैसा था कि जो नाइन्टी थाउजेंड में से सेवेंटी थाउजेंड का पापा ने आ, किसी और से मतलब उधार लेकर के दिया था, तो मैंने वहाँ गया था तो वो तो सारा डूब ही गया। तो उसका सारा बैकअप मेरा <laughs> यहाँ से आया था कि ये आपके थ्रू।
नहीं, अभी आप करोगे तो डेफिनेटली ये सारी चीजें कंप्लीट होंगी और जो लोन होगा वो भी उतर जाएगा बहुत जल्द।
या
कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, बस ऐसे ही करते रहना, आगे बढ़ते रहना। और मतलब जब आप सक्सेस की ऊपर चढ़ने स्टार्ट करते हो ना, सो वहां पे एक पॉइंट आता है, then आप ना let go करना स्टार्ट कर देते हो चीज़ों को कि अरे चल कर लेंगे ये वो, तो वो मत आने देना। यहाँ पे पहुंचना बहुत ईजी है, लेकिन यहाँ बने रहना बहुत मुश्किल है। So I just give you one advice कि यहाँ पर रहना, and then all the best to you for your career, affiliate marketing.
और एक इंसिडेंट है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, बहुत अमेजिंग इंसिडेंट है कि जब मुझे स्कॉलरशिप मिली थी ना मेरे कॉलेज की, तो वो सारे दोस्तों ने तो बहुत सारी चीजें ली, बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी चीजें की उस स्कॉलरशिप के पैसे का, आ, पर मैंने उस स्कॉलरशिप से आपका इसको आपके इस कोर्स को परचेज किया था। <laughs> तो आई I spend मतलब ऑलमोस्ट मेरा फोर्टी थाउजेंड का स्कॉलरशिप था एंड मैंने उसे कंप्लीटली इसमें डाल दिया। एंड I believe कि वो वर्थ it था, वो वर्थ it से भी ज्यादा था क्योंकि उससे कई ज्यादा रिटर्न्स मुझे मिल गए इसमें।
ग्रेट, बहुत बढ़िया। I mean काफ़ी लोगों ने बहुत इंस्पायर हुए हैं आज लोग कि भाई एक जब आप चीज़ें एग्जीक्यूट करते हो तो उसका क्या रिजल्ट रहते हैं। ठीक है, बहुत बढ़िया हरीश हर्ष, अ, बहुत अच्छा रहा आपके साथ में।
काफी स्किल्स सीखने को मिलते हैं और आपसे तो स्पेशली बहुत सारे स्किल सीखने को मिले हैं।
Thank you, thank you Harsh. And I hope कि आपको जितनी जो भी चीज़ आप चाहते हो अभी तक अपनी लाइफ में, जो आप ड्रीम कर रहे हो अभी, वो सारी चीज़ें आपकी पूरी हो। And all the best to you for your career, for affiliate marketing career. And definitely एक और पॉडकास्ट करेंगे बहुत जल्द, लेकिन अब की बार पाँच हज़ार डॉलर सात हज़ार डॉलर नहीं, अब की बार एटलीस्ट कम से कम बीस पच्चीस हज़ार डॉलर होने चाहिए। ठीक है।
जरूर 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 होंगे। और अ, अरे ये लाइक मतलब जो कोर्सेज में लाइव बोलकर बहुत सारे लोग तो ऐसा करते हैं कि कोर्सेज लाइव भी नहीं रहता है। लाइक जय राजपूत का मैंने जो लिया था वो तो रिकॉर्डेड था कम्प्लीटली। नाइन्टी थाउजेंड में देकर मुझे रिकॉर्डेड कोर्सेज मिल रहे हैं। एंड I think वो बहुत ज़्यादा डाउन बैक था वहाँ पे कि मेरा पूरा अमाउंट जो था सारी चीज़ लॉस होना एंड चीज़ें। पर यहाँ पर वहाँ पर ऐसा है कि बहुत सारी यहाँ पे लाइव में मुझे सीखने को मिल रही हैं, ये सारी चीज़ें मैटर करती हैं कि लाइव क्या चल रहा है और लाइव बोल कर उन्होंने दिया था। मुझे सबसे बुरा तो ये लग रहा था कि लाइव बोलकर उन्होंने सारे रिकॉर्डेड लेक्चर चिपका दिए। <laughs> और यार I think ये सारी चीजें हैं थोड़ा कि अ, जो अफेक्ट करती है। बट I think एक मेंटर में बिलीव करना और मेंटर पे भरोसा करके उसके साथ आगे बढ़ना, एक सही मेंटर मिलना और उसके बाद उसके थ्रू आगे बढ़ना, that is something I believe कि बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहता है। So thank you sir.
Great, great. Most welcome, most welcome, Harsh, most welcome. And uh, everybody is uh, inspired a lot from you today. आपने जो चीज़ें शेयर करी हैं, जो चीज़ें आपने एग्जीक्यूट करी हैं, uh, ऊपर वाला आपको और भी ज़्यादा सक्सेस देगा डेफिनेटली। और हम लोग आने वाले टाइम में, जैसे मैंने आपको बोला, एक पॉडकास्ट और डेफिनेटली करेंगे, लेकिन इस बार हम लोगों को पाँच हज़ार डॉलर नहीं, एटलीस्ट कम से कम बीस पच्चीस हज़ार डॉलर होंगे, then उसके बाद में हम लोग करेंगे। डन है?
डन है, डन है एकदम first
great है, thank you so much for coming, thank you so much. आपने uh, आके अपने टाइम दिया और आपने बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे शेयर करी हैं, सब लोग इंस्पायर करें सब लोगों को। ओके, सो डन है, thank you so much for coming, will see you definitely, will see you again soon.
thank you, thank you very much.
Okay great. यही होता है, यही होता है जब आप एक्चुअल चीज़ें स्टार्ट करते हो ना, बहुत लोग लगता है कि इसलिए हम लोग लाइव हम लोग इसलिए ही करते हैं ताकि रिजल्ट जनरेट हो, और एग्जैक्टली कि जब इस तरह के रिजल्ट जनरेट होते हैं और लोग एप्रिसिएशन देते हैं और आपको पता लगता है कि हाँ भाई आपके थ्रू रिजल्ट जनरेट हुए हैं, so I can tell you कि वो फीलिंग बहुत अलग होती है। ठीक है, वो मैं आपको शायद एक्सप्रेस भी नहीं करता हूँ, कर सकता हूँ यहाँ पे, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो भी हम लोग यहाँ पर कराते हैं, जो भी चीज़ें हम लोग यहाँ पर एग्जीक्यूट कर रहे हैं, हर एक चीज़ का मतलब है, मतलब जो भी चीज़ें हम लोग यहाँ पर कर, आपको करने के लिए बोल रहे हैं ना कि आप ये सारी चीज़ें करो, आप ये ईमेल मार्केटिंग करो, आप साइकोलॉजिकल मार्केटिंग करो, जिसके थ्रू आपको रिजल्ट जनरेट होने स्टार्ट होंगे। सो, ये सारी चीज़ें सारी चीज़ें जो भी आप अभी तक आपको अभी सुनने को मिली हैं, जो आपको हर्ष ने बताई हैं, वो जब ही हुआ है जब आप एग्जीक्यूट करते हो चीज़ों को, राइट। तो इसलिए मैं आप लोगों को बोलता हूँ कि एग्जीक्यूशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भाई, एग्जीक्यूशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, समझ रहे हो। तो अभी कॉन्फिडेंस आ रहा है कि अगर एक बाईस साल का लड़का कर सकता है, ये बाईस साल का लड़का जो मैंने आपको इंट्रोड्यूस कराया ना हर्ष को, इससे पहले हम लोगों ने एक पॉडकास्ट और किया था अपने स्टूडेंट के साथ में, जो कि अट्ठारह साल की थी, ठीक है, अट्ठारह साल की लड़की थी, एंड then उन्होंने महीने में लगभग कुछ छः सात लाख रुपए के समथिंग बनाए थे through warrior plus affiliate marketing, ठीक है, यू एस ए में affiliate marketing करके। तो एज मैटर नहीं करती, आप हो सकता है आप पचास साल के हो, हो सकता है आप अट्ठारह साल के हो, हो सकता है आप खाली सत्रह साल के हो, हो सकता है पच्चीस बीस साल के हो, ठीक है। बट आप एग्जीक्यूट चीज़ों को कैसे कर रहे हो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो चीज़ें Harsh ने बताई है कि किस तरह से चीज़ें काम करती हैं affiliate marketing के अंदर, मार्केट को समझना पड़ता है, प्रोडक्ट की नॉलेज होनी चाहिए, इन सभी चीज़ों की नॉलेज होनी चाहिए। How many of you want to execute exact this, जो भी चीज़ें हम लोग एग्जीक्यूट कराते हैं अपने मेंटरशिप में, ठीक है। अब मुझे बताओ कि ये आपको अकेले एग्जीक्यूट करनी है या फिर मेरे साथ में एग्जीक्यूट करनी है, मेरी टीम के साथ में एग्जीक्यूट करनी है। सो uh, आप में से कितने लोग हैं जो uh, आप ये सारी चीजें लाइव मेरे साथ में एग्जीक्यूट करना चाहते हो, मतलब लाइव करके मैं जो मैं आपको एग्जीक्यूट कराऊंगा, मतलब ऐसा नहीं कि मैंने आपको खाली बता दिया, एग्जीक्यूट लाइव करवा रहा हूं मैं आपको। आप सभी लोग चाहते हो मैं आपको पूरा हैंड होल्डिंग सपोर्ट दूं, जैसे Harsh को दिया है, जिस तरह से बाकी स्टूडेंट को दिया है जिनके रिजल्ट जनरेट हुए हैं। Do you want me to give you live mentorship? Live mentorship का मतलब लाइव मेंटोरशिप मतलब जहां पर मैं आपको एग्जैक्टली चीजें एग्जीक्यूट करा रहा हूँ लाइव, राइट। ये कॉपी राइटिंग कैसे करनी है, कॉपी राइटिंग कैसे करनी है, आपको अकाउंट किस तरह से क्रिएट करनी है, प्रोडक्ट कैसे सेलेक्ट करने हैं, नीश कैसे सेलेक्ट करना है, उनको मार्केट कैसे करना है, ऑर्गेनिक मार्केटिंग कैसे करनी है, ईमेल मार्केटिंग कैसे करनी है, साइकोलॉजिकल मार्केटिंग कैसे करनी है, एड्स कैसे चलाने हैं, फेसबुक एड कैसे चलाने हैं, आपको साइकोलॉजिकल बेस्ड ईमेल मार्केटिंग कैसे करनी है, एग्जैक्टली सारी चीजें लाइव आपको मैं एग्जीक्यूट करा रहा हूँ। If I tell you कि आप बना सकते हो पांच हजार डॉलर तक मेंटरशिप के बाद में, अगर आप चीजें को एग्जीक्यूट करो, क्योंकि जो स्किल लगती है पांच हजार डॉलर तक बनाने में, जैसे कि आपको Harsh ने दिखाया अभी, वो सारी स्किल मैं आपको मेंटरशिप प्रोग्राम में सिखाने वाला हूँ, ठीक है। मतलब कॉपी राइटिंग किस तरह से होती है, फेसबुक एड किस तरह से रन किए जाते हैं, इनबाउंड मार्केटिंग किस तरह से की जाती है, ईमेल मार्केटिंग किस तरह से की जाती है, एग्जैक्टली प्रोडक्ट सिलेक्शन किस तरह से किया जाता है, किस तरह से आपको नीश सेलेक्ट करना है, ये एग्जैक्टली सारी चीजें। What if I tell you you can make up to five thousand dollar after mentorship, क्योंकि हम लोग एग्जैक्टली वो सारी चीजें एग्जीक्यूट कराते हैं। कितने कितने परसेंट चाहते हैं यहाँ पे मुझे बताओ, कितने परसेंट चाहते हैं कि आप कंसिस्टेंट एफिलिएट कमीशन जनरेट कर पाओ, एक कंसिस्टेंट वे में एफिलिएट कमीशन जनरेट कर पाओ? चाहते हो मेरे, मैं आपको अपने रिजल्ट दिखाऊं खुद के, अभी मैं खुद कितना कर रहा हूं। तो यहाँ पर मैंने कर लिया बेसिकली अपनी स्क्रीन शेयर, और यहाँ पर मैं आता हूँ गूगल के ऊपर सबसे पहले, और यहाँ पर मैं वॉरियर प्लस टाइप करता हूँ, ठीक है। वॉरियर प्लस टाइप करने के बाद में यहाँ पर मैं करता हूँ जाकर इस पर क्लिक करके मैं, तो यहाँ पर मैं डैशबोर्ड में आ गया हूँ। अब इसको मैं लॉग आउट करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। लॉग आउट करके मैं आपको दोबारा लॉग इन करके दिखाता हूँ अपने अकाउंट के अंदर, ताकि आपको एक परसेंट कोई भी डाउट ना हो, ठीक है। तो I just show you here, log in पे क्लिक करता हूँ, यूजर नेम पे मैं टाइप करता हूँ, एंड then password जाके मैं यहाँ पे अपना मेंशन करता हूँ पहले। ओके, लॉग इन पे क्लिक किया, चलो ग्रेट। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ डैशबोर्ड के ऊपर, और यहाँ पे जाके जस्ट लुक एट this, अभी बफरिंग हो रही है या तो just look at the results here. आज के दिन हमने कितना किया है, three thousand one hundred sixty four dollar एक सिंगल डे के अंदर। कल हमने कितना किया था, two thousand eight hundred forty seven dollar. एक हफ्ते में हमने कितना किया है, मतलब यहाँ पे इस हफ्ते में चौबीस हजार डॉलर से ज्यादा, और इस मंथ में ठीक है पचपन हजार डॉलर से ज्यादा। एंड लुक एट here कि हर एक दिन कंसिस्टेंट वे में हमने रिजल्ट जनरेट किया। मतलब ऐसा नहीं कि एक दिन पांच सौ डॉलर हुआ फिर हो सकता है दस दिन बाद जाके पांच चार हजार डॉलर हो गया, नहीं नहीं नहीं, हर एक दिन कंसिस्टेंट वे में और हर एक दिन पच्चीस सौ डॉलर से ज्यादा का एफिलिएट कमीशन हमने जनरेट किया हुआ है, which is again amazing, right. तो रिजल्ट आपके सामने है कि जो कि साइकोलॉजिकल मार्केटिंग के थ्रू आते हैं, जो कि ईमेल मार्केटिंग ईमेल मार्केटिंग के थ्रू आते हैं, psychological based email marketing, A I based email marketing जो हम लोग एग्जीक्यूट करते हैं उसके थ्रू आते हैं, राइट। उसके रिजल्ट आपके सामने। यहाँ पर एग्जैक्टली अगर मैं बताऊं तो इसमें प्रॉपर सेवेंटी परसेंट प्रॉफिट है, pure pure seventy percent profit है। देखो आप सोचते रहोगे बस खाली करना है करना है करना है, और आप कर रहे हो, दोनों में बहुत बड़ी चीजों का फर्क है। और यही वही लोग होते हैं जिनके रिजल्ट जनरेट होते हैं, जो कुछ लाइफ में एक्शन लेते हैं। कि आप लोग जब चीजें देखते रहते हो ना बस खाली, तो रिजल्ट वहां पे नहीं मिलते आपको, लाइफ में भी आपको वहां पे रिजल्ट नहीं मिलेंगे जब आप खाली सोचोगे। रिजल्ट आपको हमेशा जब मिलेंगे जब आप एक्चुअली ग्राउंड पे उतरोगे, समझ गए। विराट कोहली को भी कोच की जरूरत पड़ती है, ठीक है। अगर वो सोचेगा मैं दुनिया का नंबर वन बेस्ट मैन हूँ, मुझे खेलने की जरूरत ही नहीं, प्रैक्टिस की जरूरत ही नहीं है, तो क्या वो मेंटेन कर पाएगा अपनी रैंकिंग्स को, अपने रिकॉर्ड्स को? नहीं कर पाएगा ना। सो अगेन अगर विराट कोहली यही सोचता रहता बचपन की बचपन में कि मुझे एक बहुत बड़ा प्लेयर बनना है, बहुत बड़ा प्लेयर बनना है, क्या वो कभी इतना बड़ा प्लेयर बन पाता? नहीं ना। तो जब ग्राउंड में विराट कोहली उतरे, जब ही तो उसके बाद में ये जब प्रैक्टिस करना स्टार्ट किया, सीखा कि कवर ड्राइव कैसे मारी जाती है, सिक्स कैसे मारा जाता है, फोर कैसे मारा जाता है, बैट कैसे पकड़ा जाता है, जर्नी तो वहीं से स्टार्ट होती है ना। सो, अगर आप भी सोच रहे हो खाली सोचने से हो जाता है, तो भाई सोचने से जस्ट सिर्फ स्टार्टिंग होती है, ठीक है, स्टार्टिंग सोचने से होती है, लेकिन आपको अल्टीमेटली उसके लिए एग्जीक्यूट करनी पड़ेंगी चीजें भाई, एग्जीक्यूट करनी पड़ेंगी, बिना एग्जीक्यूट करे चीजें नहीं होती हैं, ठीक है। तो जितने भी लोग सोच रहे हैं कि बिना एग्जीक्यूट एग्जीक्यूट करे हो जाएगी, तो आप बहुत बड़े भ्रम में हो, नहीं होने वाली है बिना एग्जीक्यूट करें। इस चीज का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि अभी जो महीना आ रहा है, ये फेब्रवरी का जो महीना आ रहा है अभी, इस महीने में जितने तरह के जो रिजल्ट जनरेट होते हैं, ठीक है, I can't tell you, मतलब इस टाइम पे स्पेशली रिलेशनशिप नीश के अंदर इतने प्रोडक्ट प्रमोट होते हैं, उतनी रिजल्ट जनरेट होते हैं रिलेशनशिप की नीश के अंदर कि मैं आपको बता भी नहीं सकता मतलब। और उसके लिए आपको exactly products, funnels, landing pages, वो सारी चीजें मैं आपके एग्जीक्यूट कराने वाला हूँ। तो अगर आप मेरे साथ हो कि भाई मुझे तो काम करना है, ठीक है अयान अब आप काम करवाओ बस खाली, then I am definitely I am here for you. जो भी चीज़ें जो भी चीज़ें आप करोगे उस पर बहुत चीज़ें डिपेंड करती हैं, मतलब आप क्या काम कर रहे हो, कैसे काम कर रहे हो, बहुत चीज़ें डिपेंड करती हैं। तो वही चीज़ें करेक्ट करनी। अब आप कुछ भी चीज़ें एग्जीक्यूट कर रहे हो, कैसे पता आप सही कर रहे हो गलत कर रहे हो, जब तक आपके पास में कोई पर्सन नहीं है बताने के लिए, ठीक है। अगर कोई पर्सन आपको बता रहा है कि आपने चीज़ सही करी है, आपने चीज़ गलत करी है, ठीक है, तो वो पर्टिकुलर चीज़ होनी चाहिए। तो एग्जैक्टली वो सपोर्ट के आपने जो चीज़ एग्जीक्यूट करी है वो सही करी है नहीं करी है, वो बताने वाला पर्सन भी आपकी लाइफ में होना चाहिए। अगेन इसको लेके मेरा विजन बहुत डिफरेंट है, क्योंकि जब आप स्टार्ट कर देते हो अर्निंग करना तो आपकी लाइफ में ना फिर पैसे कमाने से ज़्यादा कुछ और फोकस चेंज हो जाता है, ठीक है। फिर पैसा इतना ज़्यादा मैटर नहीं करता। जब तक आप पैसा नहीं कमा रहे हो पैसा बहुत ज़्यादा मैटर करता है, बट अल्टीमेटली एक बार आपने पैसा कमाना स्टार्ट कर दिया तो then उसके बाद में पैसा आपके लिए उतना मैटर नहीं करता है जितनी और भी बहुत सारी चीज़ें मैटर करती हैं। सो सेम इसी तरह से ये चीज़ है, जब आप विजन लेकर चलते हो कुछ, ठीक है, तो अब I am not working for money right now, I am working for vision. Vision ये है कि आप जैसे लोगों के साथ में एटलीस्ट कम से कम दस हजार लोगों को मिलियनर्स बनाना, जो कि अल्टीमेटली नई नई स्किल्स को सीख कर आगे बढ़ेंगे, जो कि जॉब पे धक्के ना खाएं, सेल्फ सेल्फ डिपेंड बने, ठीक है, खुद घर से बैठ के काम कर पाए। अब वो जब ही होगा जब आप स्किल्स को सीखोगे, जब आप एग्जीक्यूट करोगे उन स्किल्स को, चाहे वो affiliate marketing के अंदर या फिर फ्रीलांसिंग में, किसी भी तरह से। जो कि मेरी आ, मेरा क्या है, मैं affiliate marketing करता हूँ, so I can teach affiliate marketing, right. So I want के एवरीबडी, क्योंकि ऐसा नहीं है कि मैं, बहुत कम लोग हैं जो एक्चुअल में affiliate marketing कर रहे हैं, और बहुत लोग, बहुत ज्यादा लोग हैं जो कि खाली शो ऑफ कर रहे हैं affiliate marketing का कि वो कर रहे हैं। जैसे यूट्यूब पे आप लोग वीडियोस देखोगे जाके, वो हर एक पर्सन ने एफिलिएट affiliate marketing के नाम पे गूगल एड्स के ट्यूटोरियल्स डाले हुए हैं, तो ऐसा नहीं होता है, वो affiliate marketing नहीं होती है, ठीक है। So make sure you choose your mentor wisely, ठीक है, इसलिए बोल रहा हूँ मैं, ठीक है। Okay great guys, will see you soon definitely. Till then bye bye, take care, ध्यान रखो अपना, अपने बड़ों का ध्यान रखो, रिस्पेक्ट your elders, और see you soon, bye bye.